नमस्कार, मैं Rohit Mahajan आज आपके सामने एक बहुत बड़ी अपडेट लेके आया हूँ। military nursing services की जो है बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट निकली है। तो जिन्होंने भी बीएससी नर्सिंग की है या एमएससी नर्सिंग की है तो वो ये फॉर्म जो है भर सकती हैं। तो मिलिट्री द्वारा ये रिक्रूटमेंट निकाली गई है। इसमें जो है बहुत अच्छा मौका है, जितनी भी सी एच ओस कॉन्ट्रैक्ट बेस पे लगी हैं या जिन्होंने बीएससी या एमएससी नर्सिंग करके रखी हुई है, उनके लिए बहुत बड़ा जो है मौका है। तो ये हम डिस्कस करेंगे क्या इसकी जो है स्टार्टिंग डेट है, क्या इसकी जो है लास्ट डेट है, किस प्रकार आप फॉर्म भर सकते हैं। आपको कहीं भी किसी भी कैफ़े में जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे आप सारे जो है फॉर्म भर सकते हैं। तो कब इसका एग्ज़ाम होगा, तो ये सब कुछ आज हम आपके सामने डिस्कस करेंगे। लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखें और क्या-क्या सब्जेक्ट रहने वाले हैं और किस प्रकार आपने तैयारी करनी है। तो देखिए, सबसे पहले हम देख रहे हैं कि online submission of application form की क्या डेट है। तो 11 दिसंबर से 26 दिसंबर तक शाम को 6 बजे तक आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं, यानी कि 26 दिसंबर 2023 जो है लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की, ठीक है। और एग्जामिनेशन क्या है, सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। 14 जनवरी 2024 को आपका जो है टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा। किसके द्वारा कराया, कराया जाएगा test conduct? National testing agency द्वारा, यानी कि जो एसएससी का एग्जाम कंडक्ट करवाती है, है ना, उन्हीं के द्वारा जो है कंडक्ट करवाया जाएगा। तो पेपर आपका जो है डेढ़ सौ मिनट यानी कि ढाई घंटे का जो है रहने वाला है। तो आप देख सकते हैं। तो इसमें क्या-क्या सब्जेक्ट रहने वाले हैं, किस प्रकार से अपनी तैयारी करनी है, तो ये अब हम डिस्कस करेंगे। तो आप देख सकते हैं नाइन हंड्रेड रुपीज़ जो है फीस लगी, नाइन हंड्रेड टोटल ना। तो आप देख सकते हैं पेपर में क्या क्या आएगा। बेसिक नर्सिंग थर्टी मार्क्स की आएंगी, क्लिनिकल जो नर्सिंग है आपकी वो आएगी हंड्रेड मार्क्स की, जनरल इंटेलिजेंस जिसको रीजनिंग बोलते हैं वो आएगी टेन मार्क्स की। तो हमारे चैनल पे आप प्लेलिस्ट में जाके रीजनिंग की वीडियो आप देख सकते हैं, वहाँ पे हमने काफ़ी वीडियो डाली है। बाकी अगर आपको चैप्टर्स और चाहिए तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। अगर आपको स्पेशल क्लासेस चाहिए रीजनिंग की तो वो भी हम कंडक्ट करवा देंगे। और जनरल इंग्लिश टेन मार्क्स की आएगी। अगर इंग्लिश का भी कोई टॉपिक आपको चाहिए होगा जो आपको नहीं आता तो हम वो भी बना देंगे। तो ये चार सब्जेक्ट आपको आएंगे वन फिफ्टी मार्क्स के। तो आप देख सकते हैं ऑनलाइन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है इसमें आएंगे और नेगेटिव मार्किंग नहीं है। मेन पॉजिटिव पॉइंट क्या है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। उम्र आपकी कितनी होनी चाहिए, तो ये आप डेट ऑफ बर्थ देख लीजिए, 1988 टू 2002 के बीच में अगर आप हो, यानी कि 21 से 35 वर्ष की आयु अगर आपकी है तो आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। बाकी एग्जामिनेशन सेंटर्स आप देख सकते हैं कि क्या क्या एग्जामिनेशन सेंटर आने वाले हैं। तो डिस्क्रिप्शन में मैं टेलीग्राम का चैनल का लिंक दे दूंगा, ये पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाएगी। तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके टेलीग्राम चैनल हमारा ज्वाइन कर लीजिए, उसमें आपको ये पीडीएफ मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आप ये देख लीजिए, अगर आप हिमाचल के रहने वाले हैं तो आपके लिए कौन-कौन से सेंटर्स हैं। मंडी और शिमला दो ही सेंटर्स हैं ना। अगर आप जे एंड के के रहने वाले हैं तो जम्मू श्रीनगर। अगर आप पंजाब के रहने वाले हैं तो आपके लिए कौन-कौन से एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं, अमृतसर, जलंधर, लुधियाना, मोहाली और पटियाला। तो आप देख सकते हैं। और अप्लाई कैसे करना है ये अब हम आपको सिखा देंगे कि किस प्रकार से आपने अप्लाई करना है। हाँ, अगर आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं तो हम भी आपका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, वहाँ पे आप कॉल करके जो है अपना फॉर्म अप्लाई करवा सकते हैं। तो जो रेट आपको मार्केट में जो है लगता है उसका 80% पे कर सकते हैं और ये फॉर्म आपका जो है ऑनलाइन फिल कर दिया जाएगा। बाकी आपको सिखा भी देंगे किस प्रकार आप जो है ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं, तो ये आपको अभी सिखा दिया जाएगा। अगर आप खुद भी ऑलरेडी सी एच ओ के पद पे कार्यरत है तो आपको आना चाहिए फॉर्म भरना, क्योंकि आप ऑलरेडी ऑनलाइन काम काफ़ी करते होंगे, या आप STAFF NURSE है तो भी आप ऑनलाइन काम करते होंगे, ठीक है। तो अभी हम सिखाएंगे कि आपने कहाँ जाना है। तो ये लिंक आपको दिख रहा है, ये साइट दिख रही है आपको, ये मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, नहीं तो आप यहाँ से भी जो है देख के साइट एंटर कर सकते हैं। इस साइट पे आपने जाना है सबसे पहले। जैसे आप साइट में जाएंगे आपको नीचे ये जो है दिखाई देगा। इसमें आपके तीन स्टेप हैं, apply for online registration, fill online application form, pay examination fees, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें आपके पास जो है रहने वाली हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, न्यू रजिस्ट्रेशन जो है इस पर क्लिक करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन पे जैसे आप क्लिक करेंगे आपके पास ये जो है इंस्ट्रक्शन खुल जाएंगी। तो आप यहाँ से इंस्ट्रक्शन मैं जो है आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दूंगा। तो ये इंस्ट्रक्शन आपको दिख गई है, आपने I agree पे क्लिक करना और सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आपने सबमिट पे क्लिक किया तो ये कुछ खुल जाएगा आपके पास। थोड़ी सी इंस्ट्रक्शन देख लीजिए। अगर आप मान लो आपकी रिटर्न क्वालिफाई हो जाता है, उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। तो उस केस में मान लो कि अगर आपकी प्रेगनेंसी है तो आप जो है रिजेक्ट कर दिए जाओगे मेडिकल बोर्ड द्वारा, ये याद रखिए, ठीक है। The lady candidate who will be consider fit 24 weeks after, अगर आपकी नॉर्मल डिलीवरी हुई है और उसके 24 वीक्स बाद जो है आपको फिट माना जाएगा। अगर अबॉर्शन हुआ है तो 12 वीक बाद जो आपको फिट माना जाएगा। अगर सिजेरियन हुई है डिलीवरी आपकी तो 52 वीक्स बाद जो है आपको फिट माना जाएगा। तो ये थोड़ा सा देख लीजिए फॉर्म भरने से पहले, अगर ऐसा कुछ है तो फॉर्म अगर भर देंगे, सिलेक्शन हो भी तब भी आप जो है फिट नहीं कहलाओगे, तो ये ध्यान रखिएगा ना। तो जैसे आपने क्लिक किया साइट पे, जैसे I agree पे क्लिक करने के बाद आपने कैंडिडेट नेम भर देना है आपका, ठीक है। उसके बाद आपने जो है अगर अपना नेम चेंज कराया है आफ्टर मेट्रिकुलेशन तो यहाँ पे येस करना है, अदरवाइज नो करना है। Father name, mother name, date of birth, gender, nationality, ठीक है, आपका जो है मैरिड हो अनमैरिड का status, email ID, confirm email ID, mobile number, alternative contact number और आधार, ठीक है। और उसके बाद अपने आईडी पासवर्ड अपना सेलेक्ट करना है, ठीक है। ये सब करने के बाद आपने I agree to submit पे क्लिक करना है। जैसे आपने पूरा फॉर्म फिल कर लिया, उसके बाद आपने I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद आपने जो है सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे, जैसे आप एग्री पे क्लिक करोगे, उसके बाद आपको जो है कुछ वेरिफिकेशन अपने जो भरा फॉर्म वो देखने को मिलेगा, वो आपने देख लिया। उसके बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई पे टिक मारनी है। जैसे टिक मारोगे, I agree पे क्लिक करोगे, उसके बाद आप आपने जो है सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। तो मोबाइल नंबर आपने दो देने हैं, एक अपना और एक अल्टरनेटिव जो आपके किसी भी घर में किसी मेंबर का होगा, है ना, तभी ये फॉर्म फिल होगा। और अगर कुछ गलत भरा है तो एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। अगर ठीक है तो आपने जो है सबमिट एंड सेंड ओटीपी पे जो है क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे ओटीपी आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर में जाएगा। तो हम जो है क्लिक कर दिया हमने। फिर आएगा do you wish to submit registration form and get OTP, तो येस पे आपने क्लिक करना है। तो ओटीपी अब आपके नंबर पे जा चुका है, तो आपने ओटीपी डालना है और सिक्योरिटी पिन है शोन बिलो जो नीचे दिया है वो जो है आपने लिख के सबमिट कर देना है। देखिए मान लो अगर आपका पेज एक्सपायर हो जाता है तो आपको एक ईमेल गई होगी जिसमें आपका एप्लीकेशन नंबर और जो आपने पासवर्ड दिया था वो आपकी ईमेल में जो है जा चुका होगा। फिर आपने क्या करना है, फॉर्म की स्टार्टिंग में जाना है, ठीक है, जहाँ से ये आप साइट देख लीजिए, इसमें जैसे आपको ये तीन चीज़ें दिखेंगी उसके नीचे न्यू रजिस्ट्रेशन कैन मतलब आ जाएगा। ये यहाँ पे क्लिक कर लिया है आपने। अब अगर आपसे मान लो कुछ अधूरा फॉर्म है आपका, आपने आधा छोड़ दिया है, उसके बाद आपने जो ईमेल में एप्लीकेशन नंबर आया है वो डाल के यहाँ पे दोबारा आप लॉगिन कर सकते हैं। देखिए जब आपका ये आ जाए पेज समाप्त हो गया, यानी कि आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। अब आपने जाना है सेकंड स्टेप पे। तो सेकंड स्टेप पे जाने के लिए आपने सेम एज it is पुरानी साइट पे जाना है। अब ये लिखा है step two fill online application form, तो यहाँ पे आपने जो है क्लिक करना है। जैसे आपने लॉगिन किया उसके बाद आपको ये दिखेगा कि आपके रजिस्ट्रेशन कंप्लीट है, एप्लीकेशन फॉर्म इनकम्प्लीट है, पेमेंट आपकी इनकम्प्लीट है। तो ये कुछ ऐसा सिनेरियो आपके पास आ जाएगा। तो अब हम सेकंड स्टेप पे जा रहे हैं। तो अब हमने क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो उसके बाद जैसे आप सेकंड पे क्लिक करेंगे तो आपको टू विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क जो है डालना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ये आपको डालने और करेक्ट डालने हैं क्योंकि मेडिकल के टाइम में ये चेक होंगे।
तो जैसे ही आपने भर लिए दो आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, उसके बाद एग्री पे क्लिक करना है, उसके बाद सेव और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। देन उसके बाद जो है आपने क्वालिफिकेशन डालनी है, ठीक है, एडिशनल और एक्सपीरियंस अगर है तो डालना है, एग्ज़ाम सेंटर डालना है और डॉक्यूमेंट आपको अपलोड अपनी जो है डिग्री अपलोड करनी पड़नी है और साथ में जो है आपको जो है अपनी फ़ोटोग्राफ अपलोड करनी पड़ेगी और सिग्नेचर अपलोड करने पड़ेंगे। देन उसके बाद जो है आपने उसके बाद आपने पे एग्जामिनेशन फ़ी पे क्लिक करना है, ठीक है, और लॉगिन करके आपने जो है एग्जामिनेशन फ़ी नाइन हंड्रेड जो है आपने पे करनी है, ठीक है, डेबिट या क्रेडिट कार्ड से पे करने के बाद आपने सबमिट पे क्लिक करना है, तो आपका जो है फॉर्म फिल हो जाएगा। तो आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कीजिए, सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आ सके और साथ में टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर दीजिए, आपको पीडीएफ ये वाली मिल जाएगी। और वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you, thank you.